नमस्कार दोस्तों, मैं नीति अंकुर चौधरी एक बार फिर अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ, रुद्र नॉलेज हब। दोस्तों ये मेरे चैनल का होम पेज है। आप मेरे होम पेज पर जाकर आप देख सकते हैं करंट में जो भी वैकेंसी आई हुई है और जो भी योजनाएं चल रही हैं मैं आपके सामने लेके आ जाती हूँ, ठीक है। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज फिर मैं आपके लिए एक पेंशन स्कीम लेके आई हूँ भाई, जो यूपी से निकल के आ रही है, ठीक है। कल मैंने अपलोड की थी भाई आपकी वृद्धावस्था पेंशन, ठीक है, oldage_pension, ठीक है, कैसे आप अपनी oldage_pension बनवा सकते हैं, जिसमें कोई प्रॉब्लम है नहीं आ रही है तो भी वो आप अपनी कैसे रजिस्टर्ड कर सकते हैं, वो भी मैंने बताई थी। और आज फिर मैं एक नई पेंशन स्कीम लेके आई हूँ भाई आप लोगों के लिए, ठीक है। भाई निराश्रित महिला पेंशन योजना आ चुकी है, ठीक है, जो पहले से चलती आ रही है और जिसमें कोई प्रॉब्लम है, जिसकी नहीं बनी है वो अब बन जाएगी। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है, वीडियो कहीं भी आपको स्किप नहीं करनी है। हम आ जाते हैं सीधा पोर्टल वाले पेज पर, होम पेज पर, ठीक है, जो यूपी का एकीकृत सामाजिक पेंशन पोर्टल है, ठीक है। यहाँ पर आपको मैंने कल बताई थी भाई आपको कैसे हम फॉर्म फिल करते हैं, ठीक है, oldage_pension के लिए। आज अब मैं बात करती हूँ निराश्रित महिला पेंशन, ठीक है। ये किन के लिए है भाई? उद्देश्य पति की मृत्यु उपरांत निराश्रित महिलाएं जिनकी आयु 18 व उससे अधिक है, उनको आर्थिक सहायता प्रदान कर सम्मान पूर्वक जीवन यापन करने हेतु सहयोग में जो पेंशन दी जाएगी उसके लिए आपको फॉर्म भरना है, ठीक है। चलिए योजना के विषय में आपको मैं बता दूं, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल बार करते हैं, ठीक है। पात्रता अभी मैंने आपको बताई, भाई कहते हुए दुख तो होता है, लेकिन जो हमारी गवर्नमेंट ने स्कीम शुरू की है उसके बारे में पता होना चाहिए। आयु जो होनी चाहिए 18 से लेकर भाई जो भी है कल्याणकारी योजना में सम्मिलित होने तक, ठीक है। आय है भाई आपकी जो इनकम सर्टिफिकेट बनेगा वो आपका 2 लाख से यानी कि 2 लाख से कम बनेगा, ठीक है। और पेंशन या ठीक है, और जो मासिक अनुदान मिलेगा भाई आपको पेंशन मिलेगी 1000 पर मंथ आपको मिलेंगे। आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए आपका पासपोर्ट साइज फ़ोटो, ठीक है, और जिनकी डेथ हो चुकी है उनका डेथ सर्टिफिकेट और बैंक की पासबुक की फ़ोटोकॉपी और आपका इनकम सर्टिफिकेट, ठीक है, ये चाहिए। और ठीक है, अब मैं आपको बताती हूँ कैसे आप इसको फॉर्म को फिल करोगे और इसको कहाँ पे सबमिट करना है और कैसे आपकी पेंशन बनेगी, ठीक है। वीडियो कहीं भी स्किप नहीं करनी है आपको, नहीं तो आपका फॉर्म रद्द हो जाएगा, ठीक है, या फिर आपके जो भी जानने वाले हैं भाई उनका फॉर्म रद्द हो जाएगा। प्लीज़ वीडियो को ध्यान से देखें। हम यहाँ आ जाते हैं, ठीक है, और मैंने ऑनलाइन आवेदन पर क्लिक करें, ठीक है। इस पर हमें फॉर्म फिल करना है, एक एक चीज़ बड़े ध्यान से फिल करनी है, नहीं तो फॉर्म रिजेक्ट होके आपका आ जाएगा, ठीक है। स्टेटस हो जाएगी भाई आपका फॉर्म रिजेक्ट हो चुका। सबसे पहले आप जिस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो, जिस जनपद से बिलोंग करते हो, यहाँ पे आपके सारे यूपी के डिस्ट्रिक्ट दिए हुए हैं, जनपद दिए हैं, आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो आप यहाँ पे उसको मेंशन कर दोगे, ठीक है। आप ग्रामीण हो या फिर नगरीय हो, ठीक है, वो यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पे जो भी आपकी तहसील हो जाएगी वो आप यहाँ पे अपनी चूज कर लोगे, ओके। यहाँ पे आपका जो भी आधार कार्ड में नाम दिया हुआ है, जो भी आपका आधार कार्ड में नाम दिया हुआ है आप यहाँ पे उसको मेंशन करोगे, ठीक है। जेंडर ऑलरेडी फीमेल ही आएगा, ठीक है। जन्म तिथि यानी कि आपकी डेट ऑफ बर्थ जो भी आपके आधार कार्ड में हो आप इसमें मेंशन कर सकते हो। पति का नाम, यहाँ पे आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हो, यहाँ पे आपका एक्टिव मोबाइल नंबर होना है जो इस पे सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी टाइम टू टाइम। यहाँ पे आपका फुल एड्रेस जो भी आपका आधार कार्ड में मेंशन है। यहाँ पे आप बैंक का नाम, ये इसलिए शो नहीं करा क्योंकि ऊपर की डिटेल मैंने फिल नहीं की है, सिर्फ मैं आपको एक परफॉर्मा बता रही हूँ। यहाँ पे बैंक का नाम, यहाँ पे जिस बैंक जहाँ पे ब्रांच है आपकी वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लोगे। यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर, यहाँ पे री एंटर अकाउंट नंबर, यहाँ पे आपका IFSC code, ठीक है। और अकाउंट नंबर पर ध्यान से भरना है जिसमें आपकी पेंशन आनी है, ठीक है। और यहाँ पे भाई आय का विवरण, यहाँ पे जिनका भी नया आपको अपना वो बनाना है, क्या बनवाना है, इनकम सर्टिफिकेट। यहाँ पे इनकम सर्टिफिकेट का भाई सर्टिफिकेट नंबर, यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर, और यहाँ पे एक फ़ोटो लग जाएगा आपका, ठीक है। और भाई यहाँ पे आपकी डेट ऑफ बर्थ के लिए सर्टिफिकेट, या तो आप अपना आधार कार्ड या फिर भाई यहाँ पे डेथ सर्टिफिकेट लगना है, और यहाँ पे डिक्लेरेशन करना है, और ये कैप्चा कोड फिल करके यहाँ पे सबमिट कर देना है, ठीक है। सबमिट करने के बाद भाई मैं वीडियो बनाना नहीं चाह रही थी, लेकिन इस चीज़ का पता होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और जिससे भाई योजना का लाभ उठाएं और भाई अपने परिवार का कुछ थोड़ा बहुत बोझ जो है कम हो जाता है, इसलिए गवर्नमेंट ने पेंशन बनाई है, ठीक है। और सबमिट करने के बाद आपके आधार का वेरिफिकेशन आएगा, आपको उसमें अपना आधार कार्ड नंबर डालना है, ठीक है। आधार कार्ड नंबर डालने के बाद आपको क्या करना है भाई इसमें, ठीक है, वेरीफाई कर देना है। वेरीफाई करने के बाद आपके सामने आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा, उसको संभाल के रखना है, ठीक है। संभाल के रखने के बाद भाई आवेदक लॉगिन यानी कि यहाँ आप लॉगिन करोगे तो यहाँ पे जो भी पेंशन स्कीम है, ठीक है, उस पर क्लिक करोगे। यहाँ पे जो भी आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिला है सबमिट करने के बाद वो आप यहाँ पे मेंशन कर दोगे, ठीक है। यहाँ पे आपने जो भी अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डाला है यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा और सेंड OTP करके यहाँ पे आपका OTP आ जाएगा, ठीक है। और फिर कैप्चा फिल करके यहाँ पे आप लॉगिन कर लेना। लॉगिन करने के बाद आपका आधार वेरीफाई मांगेगा, आप अपने आधार से वेरीफाई कर दोगे, ठीक है। उसके बाद आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। प्रिंट करा लेना उस फॉर्म को, ठीक है। प्रिंट कराने के बाद आपके जो भी हार्ड कॉपी मिलेगी उसके साथ आपको इनकम सर्टिफिकेट, अपना आधार कार्ड, डेथ सर्टिफिकेट, बैंक की पासपोर्ट की फ़ोटोकॉपी, सबकी फ़ोटोकॉपी, अपना पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, ये आपको अपने ब्लॉक में जमा करना है, ठीक है, या फिर आपका ग्राम पंचायत का सेक्रेटरी हो उसको जमा करना है। आप जाके ब्लॉक में भी जमा करा सकते हैं, ठीक है। और फिर भी अगर भाई किसी की कोई क्वेरी बचती हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, ठीक है। और आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई योजना के साथ और नई वैकेंसी के साथ। Thank you so much.